Hello aspirants, welcome to the UPSC Analyzer. Today we will discuss newspaper analysis dated 18th of JANUARY 2023, and if you are finding this analysis helpful then please like, share and subscribe. यहाँ पर THE INDIAN EXPRESS Excellence in Governance Awards, तो इनको बहुत ज़्यादा कवर किया गया है, लेकिन ये हमारे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से बिल्कुल भी इम्पोर्टेंट नहीं है। Next, want peace, learn lessons from three wars, Pakistan PM's outreach. तो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर का ये कहना है कि इंडिया के साथ पाकिस्तान तीन वॉर्स करके देख चुका है, पाकिस्तान को यहाँ पर कुछ नहीं मिला, पाकिस्तान में अनएम्प्लॉयमेंट इंक्रीज हो गया, पाकिस्तान में पॉवर्टी इंक्रीज हो गई, तो पाकिस्तान को वॉर करके तो कुछ नहीं मिला। तो पाकिस्तान अब इंडिया के साथ पीसफुल रिलेशंस को बिल्ड करना चाहता है, ये यहाँ पर पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर का कहना है। तो पहली बात तो ये। दूसरा एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात होती है, तो कुछ टाइम से हम डिस्कस कर रहे थे कि जब भी यहाँ पर पाकिस्तानी बेस्ड टेररिस्ट को ग्लोबल टेररिस्ट डेजिग्नेट करने की बात आती है तो चाइना उस प्रपोजल को ब्लॉक कर देता था। For example India and US चाहते हैं कि किसी टेररिस्ट को यहाँ पर ग्लोबल टेररिस्ट की तरह डेजिग्नेट किया जाए, तो चाइना उस प्रपोजल को ब्लॉक कर देता था। अब चाइना क्यों उस प्रपोजल को ब्लॉक कर देता था? वो चाइना के अपने कुछ जियोपॉलिटिक्स के चलते, क्योंकि यहाँ पर चाइना एंड पाकिस्तान के रिलेशंस अच्छे हैं एंड जिसकी वजह से यहाँ पर जो चाइना है उस प्रपोजल को ब्लॉक कर देता था। तो इंडिया चाहता था कि जो अब्दुल रहमान मक्की है इसको यहाँ पर ग्लोबल टेररिस्ट की तरह डेजिग्नेट किया जाए। सात महीने पहले की ये बात थी, लेकिन जो चाइना है उसने इस प्रपोजल को ब्लॉक कर दिया था। लेकिन फाइनली अब चाइना ने अलाउ कर दिया है एंड जो लश्कर तैयबा का अब्दुल रहमान मक्की है इसको यहाँ पर ग्लोबल टेररिस्ट डेजिग्नेट कर दिया गया है। तो दो न्यूज़ आपको फर्स्ट पेज में यही मिलेंगी। The Pakistan Prime Minister's remarks coupled with China lifting its block to let the Lashkar-e-Taiba's deputy chief be listed as a global terrorist is being seen as an important signal to Delhi. India has welcomed the terror listing, लेकिन जो यहाँ पर शहबाज शरीफ ने कहा कि इंडिया के साथ रिलेशंस को बिल्ड करना चाहते हैं, इंडिया ने इसके ऊपर अभी तक कोई कमेंट नहीं किया है। तो इंडिया बेसिकली देखना चाहता है कि जो पाकिस्तान की सिविलियन गवर्नमेंट कह रही है एंड आर्मी का यहाँ पर क्या रुख है बिफोर टेकिंग एनी स्टेप, क्योंकि हो सकता है यहाँ पर आर्मी कुछ और चाहती हो एंड पाकिस्तान में तो आर्मी के पास बहुत ज़्यादा पावर है। China lifts block UNSC list Lashkar-e-Taiba's Makki as terrorist. तो अब्दुल रहमान मक्की को यहाँ पर लिस्ट कर दिया गया है एज ग्लोबल टेररिस्ट, तो इसको यहाँ पर डेजिग्नेट कर दिया गया है as global terrorist. Seven months after it blocked India's bid to list Pakistan based terror outfit Lashkar-e-Taiba's deputy chief Abdul Rahman Makki as a global terrorist, China lifted the block and allowed the UNSC and इसको यहाँ पर डेजिग्नेट कर दिया गया है global terrorist for raising funds, recruiting and radicalizing youth to violence and planning attacks in India.
तो ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ आपको पता होना चाहिए। We are creating people who in old technologies will be called cyborgs. अब ये बिल्कुल भी न्यूज़ इंपॉर्टेंट नहीं है, इसमें सिद्धार्थ मुखर्जी जो कि ऑन्कोलॉजिस्ट हैं उनसे यहाँ पर बातचीत हुई है इंडियन एक्सप्रेस की। एग्जाम के लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये वर्ड साइबॉर्ग्स कुछ टाइम पहले भी मैंने इस वर्ड को देखा था जब मैं डीआरडीओ के बारे में कुछ पढ़ रही थी कि डीआरडीओ यहाँ पर रेड साइबॉर्ग को बना रहा है। तो साइबॉर्ग होता क्या है? तो बेसिकली क्या किया जा रहा था, रेड पे टेक्नोलॉजी को इम्प्लांट किया जा रहा था। तो ऐसे ही अगर ह्यूमंस में भी टेक्नोलॉजी को इम्प्लांट कर दिया जाए तो आप कह सकते हो कि ये यहाँ पर साइबॉर्ग है। Someone who has technology implanted into their body and implant that can't be removed without surgical intervention. Another less strict definition describes a cyborg as someone who extends their skills and senses through technology. तो बेसिकली जो डीआरडीओ का प्रोजेक्ट है उसमें रैट्स के ऊपर यहाँ पर टेक्नोलॉजी इंटरवेंशन करके, कुछ सर्जिकल इंटरवेंशन करके यहाँ पर टेक्नोलॉजी को इम्प्लांट किया जा रहा था। अब ह्यूमंस में आप साइबॉर्ग समझ सकते हो, जैसे कि artificial pancreas, giving the example of artificial pancreas in the making, इसके अलावा बोन मैरो ट्रांसप्लांट। तो ये सब कुछ यहाँ पर इंटरवेंशन तो ही है, तो इसको यहाँ पर बताया गया है। ये इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन साइबॉर्ग क्या है ये इंपॉर्टेंट हो सकता है। अब हम चलते हैं आगे। Supreme Court to centre won't lack of power in posting dilute functional control of Delhi ministers over officers. तो ये हमने डिस्कस किया था पूरा इशू क्या चल रहा है दिल्ली गवर्नमेंट वर्सेस सेंटर का। तो यहाँ पर जो इशू है ये ये है कि जो सर्विसेज हैं उनका एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल किसके पास रहेगा। उसका एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल यहाँ पर दिल्ली की इलेक्टेड गवर्नमेंट के पास रहना चाहिए या तो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास रहना चाहिए। तो जो यहाँ पर सेंटर को रिप्रेजेंट कर रहे थे उनका ये कहना है कि बेसिकली यहाँ पर दो तरीके के रोल्स होते हैं, एक होता है फंक्शनल एंड एक होता है एडमिनिस्ट्रेटिव। तो जहाँ तक यहाँ पर फंक्शनल कंट्रोल की बात है तो फंक्शनल कंट्रोल तो यहाँ पर दिल्ली की इलेक्टेड गवर्नमेंट के पास है, एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल ज़रूर यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है and administrative control central government के पास इसीलिए है क्योंकि दिल्ली नेशनल कैपिटल है and Delhi face of the country है, इसीलिए सेंट्रल गवर्नमेंट के पास यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल है, लेकिन फंक्शनल कंट्रोल यहाँ पर दिल्ली की इलेक्टेड गवर्नमेंट के पास ही है। अब उसके बाद यहाँ पर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का यह क्वेश्चन था कि ये जो आपने मुझे डेमार्केशन बताया फंक्शनल कंट्रोल का, एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल का, तो क्या इसकी वजह से यहाँ पर एनोमली नहीं आ सकती है? The Supreme Court Tuesday asked the center whether the lack of power in the elected ministers of Delhi government in terms of posting officers will not dilute even the functional control they have over them, referring to a situation where an officer acts with the knowledge that he can't be moved. तो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर कोई IAS ऑफिसर है जो कि दिल्ली में पोस्टेड है, उसको ये पता है कि उसको यहाँ पर जो दिल्ली गवर्नमेंट है ये तो कहीं और ट्रांसफ़र नहीं कर सकती है, क्योंकि यहाँ पर जो अल्टीमेट सिग्नल आना है, जो ग्रीन सिग्नल आना है, ये तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स से आना है। तो क्या इसकी वजह से फंक्शनल कंट्रोल डाइल्यूट नहीं होता है? ये यहाँ पर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का क्वेश्चन है। I, officer, can't be moved out at all. I can't be moved out from excise commissioner. However, I do unless I have a green signal from Ministry of Home Affairs. Will that not dilute even the functional control? तो ये यहाँ पर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का क्वेश्चन है।
अभी इसकी हियरिंग बाद में वापस से होगी। The SG reiterated that in case of NCT of Delhi, the functional control vests in the elected wing, while the administrative control is vested constitutionally in the president who exercises the same through the lieutenant governor. Article 239 AA के बारे में भी डिस्कस किया था। तो जो दिल्ली गवर्नमेंट है ये यहाँ पर लॉज बना सकती है, जो भी यहाँ पर कॉन्करेंट लिस्ट में सब्जेक्ट्स हैं या तो स्टेट लिस्ट में सब्जेक्ट्स हैं, लेकिन public order, police and land ये यहाँ पर दिल्ली गवर्नमेंट के कंट्रोल में नहीं आता है। Yes to first therefore yes to second, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन public order, police and land तो ये एक्सेप्शंस है which have been exempted from its purview under article 239 A A। बाकी आर्ग्यूमेंट्स वेंसडे से वापस से कंटिन्यू होंगे तब हम डिस्कस करेंगे। अब हम चलते हैं आगे। ये इंपॉर्टेंट है, rare duck species sighted after 94 years, तो ये लोकटक लेक जो कि मणिपुर है वहां पर साइट की गई है। ग्रेटर स्कॉप, तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि ये एक डक है। जैसे कि इस बार प्रीलिम्स में क्वेश्चन आया था जिसमें महशीर था, क्या महशीर यहाँ पर क्या है, तो जैसे महशीर एक फिश है वैसे ही आपको सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि ग्रेटर स्कॉप है क्या। तो ये एक डक है, डक की रेयर स्पीशीज है जिसको कि 94 ईयर्स के बाद साइट किया गया है। A rare species of duck greater scaup locally known as Sadang man was reported sightedly was reportedly sighted in Loktak Lake in Bishnupur district of Manipur after a gap of 94 years. तो आपको यहाँ पर एक लोकेशन मिल गई लोकटक लेक जो कि मणिपुर है। लोकटक लेक तो वैसे भी बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, आपने लोकटक लेक के बारे में ज़रूर पढ़ा होगा पहले भी। तो लोकटक लेक मणिपुर एंड यहाँ पर एक डक साइट हुई है जिसका नाम है ग्रेटर स्कॉप जो कि रेयर स्पीशीज ऑफ डक है एंड ये 94 ईयर्स के बाद यहाँ पर दिखी है। Supreme Court to Centre, why isn't your own regime responding to your query? तो इसके बारे में हमने डिस्कस किया था टी एम ए पाई केस में, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि जो माइनॉरिटीज़ हैं उनको स्टेट लेवल पर आइडेंटिफाई करने की ज़रूरत है, ठीक है। तो माइनॉरिटीज़ को स्टेट लेवल के ऊपर आइडेंटिफाई करने की ज़रूरत है। एंड सेंटर से यहाँ पर कहा गया था कि आपका यहाँ पर क्या सोचना है इस विषय में, तो सेंटर ने ये कहा था कि हम बाकी स्टेट से अभी बातचीत कर रहे हैं, उसके बाद हम आपको बताएंगे। तो बात यह है कि ये जो यहाँ पर सेंटर बाकी स्टेट से पूछ रहा है, इस काम को करने में बहुत लंबा समय लग रहा है। यहाँ तक कि जहाँ पर बीजेपी रिजीम्स है वो वाले स्टेट्स भी अभी तक जवाब नहीं दे रहे हैं। तो यही बात यहाँ पर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने पूछी है, सॉरी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने नहीं, यहाँ पर जो जस्टिस कौल है उन्होंने पूछी है कि इतना ज़्यादा टाइम क्यों लग रहा है, जहाँ पर आपकी रिजीम है उनसे भी यहाँ पर जवाब मांगने में इतना टाइम क्यों लग रहा है। तो Supreme Court Tuesday asked the centre why states like Arunachal Pradesh, which too has a BJP government and centrally administered union territories like Jammu and Kashmir and Lakshadweep, were not responding to its query seeking views on demands to enforce the law that religious and linguistic minorities को यहाँ पर स्टेट लेवल पर आइडेंटिफाई करने की ज़रूरत है। फॉर एग्जाम्पल पंजाब, तो पंजाब में यहाँ पर हिंदूज माइनॉरिटी में है तो हिंदूज को माइनॉरिटी टैग देने की ज़रूरत है, तो माइनॉरिटीज़ को यहाँ पर आइडेंटिफाई करने की ज़रूरत है स्टेट लेवल पर। तो ये यहाँ पर पूरा इशू है।
24 states and 6 union territories had furnished their views and अभी यहाँ पर कुछ स्टेट्स बचे हैं जिन्होंने अपने ओपिनियन को नहीं सेंड किया है, तो इनको इतना लंबा समय क्यों लग रहा है, ये यहाँ पर पूछा गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा सेंटर से। आगे हम चलते हैं द रॉन्ग स्टेप, ये हम डिस्कस करेंगे। सेम आर्टिकल नेक्स्ट पेज पर भी आया, वहाँ पर भी हम डिस्कस करेंगे। तो कल हमने डिस्कस किया था कि जो यहाँ पर लॉ मिनिस्टर हैं इन्होंने एक लेटर लिखा एंड उसमें ये इन्होंने सजेस्ट किया कि गवर्नमेंट की भी ग्रेटर से होनी चाहिए in the process of appointments to the higher judiciary. ठीक है, अब ऑथर ने कहा ये जो प्रपोजल है कि गवर्नमेंट की यहाँ पर से होनी चाहिए एंड गवर्नमेंट को सर्च एंड इवैल्यूएशन कमेटी में यहाँ पर गवर्नमेंट का एक नॉमिनी होना चाहिए, तो जो गवर्नमेंट है ये कलीजियम में एंटर करने की कोशिश कर रही है, गवर्नमेंट यहाँ पर जुडिशरी के अपॉइंटमेंट प्रोसेस में एंटर करने की कोशिश कर रही है। Union Law Minister Kiren Rijiju's letter to Chief Justice of India D.Y. Chandrachud suggesting that the government should have a greater say in the process of appointments to the higher judiciary is an extremely problematic proposal. It also comes in a fraught political context. The proposed inclusion of a government nominee in a new search and evaluation committee. तो अभी सर्च एंड इवैल्यूएशन कमेटी जैसी कोई चीज़ नहीं होती है। अभी यहाँ पर सिर्फ कलेजियम है जो कि रिकमेंडेशन देता है, लेकिन गवर्नमेंट ने ये कहा कि सर्च एंड इवैल्यूएशन कमेटी होना चाहिए, उसमें गवर्नमेंट का एक नॉमिनी होना चाहिए जो कि यहाँ पर नेम्स को शॉर्टलिस्ट करेगा एंड ये यहाँ पर रिकमेंडेशन देगा टू द हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट collegium. Seeks to change the present system in which names are vetted by the collegium which comprises senior judges. तो अभी कुछ भी यहाँ पर सर्च एंड इवैल्यूएशन कमेटी जैसा नहीं है, बस ये लेटर में यहाँ पर लिखा गया कि सर्च एंड इवैल्यूएशन कमेटी होनी चाहिए जिसमें यहाँ पर गवर्नमेंट का नॉमिनी होना चाहिए। That is, the government is trying through the new committee to turn the clock back and reinsert itself into a process over which judicial primacy was formalized in 1993. तो अपॉइंटमेंट्स में आपको यहाँ पर जुडिशरी की प्राइमेसी दिखेगी, जुडिशियल प्राइमेसी है। एंड एनजेएसी में जब यहाँ पर गवर्नमेंट अपनी से चाहती थी तो एनजेएसी को यहाँ पर लाया गया था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने एनजेएसी को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया था, ये कहते हुए कि एनजेएसी जुडिशियल इंडिपेंडेंस को अंडरमाइन कर रहा है and judicial independence basic feature of the constitution है। These interventions have sharpened apprehensions that the government is trying to use its popular mandate to subdue non-elected institutions, जैसे कि यहाँ पर जो गवर्नमेंट है ये जुडिशरी को अंडरमाइन करने की कोशिश कर रही है। Judiciary is the custodian of individual rights and freedoms and ये minorities को प्रोटेक्ट करती है against a transgression state और unbridled majoritarianism. To be sure, the collegium system of appointments of judges is not perfect. तो कलेजियम सिस्टम भी यहाँ पर परफेक्ट नहीं है, कलेजियम सिस्टम में भी यहाँ पर इंप्रूवमेंट्स की ज़रूरत है, यहाँ पर ज़्यादा अकाउंटेबिलिटी की ज़रूरत है, ट्रांसपेरेंसी की ज़रूरत है, लेकिन जो रिफॉर्म यहाँ पर गवर्नमेंट के द्वारा सजेस्ट किया जा रहा है ये पूरी तरीके से गलत है एंड ये जुडिशरी की इंडिपेंडेंस को अंडरमाइन करता है। जैसे कि आप देख सकते हो कि जुडिशरी में डाइवर्सिटी नहीं है, दलित का रिप्रेजेंटेशन नहीं है, विमेन का रिप्रेजेंटेशन नहीं है, अकाउंटेबिलिटी नहीं है, ट्रांसपेरेंसी नहीं है, तो ये सब यहाँ पर इंश्योर करने की ज़रूरत है। तो कलेजियम सिस्टम में भी इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, लेकिन इस तरीके से इंप्रूवमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट है India and the new Eurasia. तो यहाँ पर ऑथर ने सिर्फ एक पॉइंट की बात की है जो कि हम डिस्कस करेंगे। तो ऑथर ने बेसिकली ये कहा है कि रशिया ने यहाँ पर यूक्रेन के साथ वॉर किया।
तो उसके बाद हमने देखा कि जो जैसे कि जापान, साउथ कोरिया, तो ये अपने रिलेशंस को और ज़्यादा बिल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं यूरोपियन नेशंस के साथ, ठीक है। तो इससे हमें ये पता चल रहा है कि जो सिक्योरिटी यूरोप की है एंड जो सिक्योरिटी इंडो पैसिफिक की है ये यहाँ पर कनेक्टेड है। Japan, which invented the contemporary geopolitical idea of the Indo-Pacific, is now well on its way to changing the way we think about the relationship between Asia and Europe. And यहाँ पर ये कहा गया कि जो यूरोप एंड इंडो पैसिफिक की सिक्योरिटी है ये इनडिविजिबल है। Building on the ideas of his predecessor, the late Shinzo Abe, Kishida is determined to build strong military partnerships with Europe. इसके अलावा यहाँ पर साउथ कोरिया भी यूरोप के साथ अपने इंगेजमेंट को बिल्ड करने की कोशिश कर रहा है। US, Australia, which has joined the US and UK in the AUKUS arrangement, तो ऑकस के बारे में हमने डिस्कस किया था, is equally eager to bring Europe into the Indo-Pacific. तो हमें ये समझ आ रहा है कि यूरोप एंड इंडो पैसिफिक के कहीं ना कहीं यहाँ पर इंटरकनेक्टेडनेस है। Well before Kishida and South Korean president, it was Xi Jinping and Vladimir Putin जिन्होंने यहाँ पर यूरेशिया के बारे में कहा था। अब इनका ये कहना था कि जो वेस्ट है ये टर्मिनल डिक्लाइन में है एंड वेस्ट यहाँ पर डिक्लाइन हो रहा है, एंड ये सोचते हुए यहाँ पर रशिया ने क्या किया, रशिया ने यहाँ पर यूक्रेन के साथ वॉर कर दिया। एंड उसके बाद इनको रियलाइज हुआ कि वेस्ट एक्चुअली यहाँ पर टर्मिनल डिक्लाइन में नहीं है, यहाँ तक कि वॉर की वजह से जो वेस्ट की अलायंसेज हैं ये और ज़्यादा स्ट्रांग हो गई हैं। He might also have bet that Putin's success in Europe will enormously improve China's chances for its long sought dominance over Asia. लेकिन चाइना एंड रशिया ने जैसा सोचा था कि वॉर का जो रिजल्ट होगा ऐसा कुछ होता हुआ नहीं दिख रहा है। Together, Putin and Xi unveiled a Eurasian alliance that they might have hoped would deliver the long-awaited coup de grace to the global hegemony of the West. And इनको ये लगा कि वेस्ट की हेजेमनी खत्म हो जाएगी इस वॉर को करने के बाद, क्योंकि वेस्ट यहाँ पर टर्मिनल डिक्लाइन में है, लेकिन ऐसा कुछ हमें होता हुआ दिख नहीं रहा है। अब इंडिया जो है, इंडिया का अभी तक क्या रहा है, इंडिया यहाँ पर दो तरीके की बात करता है कि एक हमारी मैरीटाइम कोalition है एंड एक हमारी कॉन्टिनेंटल कोalition है। तो मैरीटाइम कोalition में तो हम यहाँ पर क्वाड के साथ बात करते हैं एंड जहाँ तक कॉन्टिनेंटल कोalition की बात की तो हम यहाँ पर रशिया के साथ चले जाते हैं, ठीक है। तो ये डिमार्केशन अभी तक करना आसान था, लेकिन अभी ये करना बहुत डिफिकल्ट हो चुका है जब से रशिया ने वॉर किया है। For India the rise of Eurasia is making it harder to ride on two boats at the same time. तो हम यहाँ पर दो बोट्स के ऊपर राइड कर रहे थे, एक हम मैरीटाइम कोalition की बात कर लेते थे, एक हम कॉन्टिनेंटल कोalition की बात कर लेते थे। Until now, India could easily hunt with the maritime coalition, the Quad in the Indo-Pacific, and run at the same time with the continental coalitions led by Russia and China. This was possible so long as the maritime and continental powers were not at each other's throats. लेकिन अब ये पूरी तरीके से चेंज हो चुका है। On the downside then India's mounting security challenges, जैसे कि चाइना यहाँ पर लगातार ट्रांसग्रेशन करता है। चाइना ने कुछ टाइम पहले ईस्टर्न सेक्टर में ट्रांसग्रेशन किया था, तवांग सेक्टर में। On the upside, the possibilities for strengthening India's strategic capabilities in partnership with the US and Europe, as well as Japan, South Korea and Australia have never been stronger. It is up to Delhi कि हम इन पॉसिबिलिटीज़ को कैसे सीज करते हैं।
नेक्स्ट है द सॉफ्ट टच प्रिंसिपल। तो हमने यहाँ पर डिस्कस किया था ड्राफ्ट ऑनलाइन गेम्स, जो ड्राफ्ट रूल्स हैं ऑनलाइन गेमिंग के लिए, तो उसके बारे में हमने डिस्कस किया था। तो हमने ये भी डिस्कस किया था कि एक यहाँ पर सेल्फ रेगुलेटरी बॉडी होगी एंड यहाँ पर वहाँ पर ही रजिस्ट्रेशन कराना होगा एंड वहाँ से ही अप्रूवल मिलेगा। तो ऑथर ने कहा ये अच्छा स्टेप है कि आपने यहाँ पर सेल्फ रेगुलेटरी बॉडी की बात की, आपने ये नहीं कहा कि गवर्नमेंट की एक रेगुलेटरी बॉडी होगी, जिसकी वजह से यहाँ पर इनोवेशन हर्ट होता है अगर बहुत ज़्यादा रेगुलेशन होता तो self regulatory body good step. On JANUARY 2, the Union Ministry of Electronics and IT released the draft rules for online gaming for public consultation. The rules framed the approach of the self-regulatory body that would be responsible for registering and approving games. इसके अलावा यहाँ पर रूल्स ने ये कहा है कि KYC नॉर्म्स यहाँ पर मैंडेटरी होंगे। इसके अलावा ग्रीवांस रिड्रेसल मैकेनिज्म होना चाहिए। तो ये जो ऑनलाइन गेमिंग सेक्टर है बहुत ज़्यादा क्रूशियल है एंड अगर हमें वन ट्रिलियन डॉलर डिजिटल इकॉनमी के माइलस्टोन की तरफ बढ़ना है तो उसके लिए ऑनलाइन गेमिंग बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अभी जो ऑनलाइन गेम्स हैं इनको यहाँ पर डिफ्रेंशिएट किया जा सकता है, जैसे कि एक होते हैं गेम्स ऑफ स्किल एंड दूसरे होते हैं गेम्स ऑफ चांस। तो गेम्स ऑफ स्किल जिसमें यहाँ पर एप्लीकेशन ऑफ माइंड होता है, थोड़ी बहुत यहाँ पर एक्सपर्टीज़ की ज़रूरत होती है अगर आपको यहाँ पर जीतना हो, लेकिन गेम्स ऑफ चांस ही लक बेस्ड होते हैं, इसमें एक्सपर्टीज़ स्किल इन सब की ज़रूरत नहीं होती है। इंडिया में जो गेम्स ऑफ चांस हैं ये इलीगल हैं, इनको यहाँ पर गैम्बलिंग की तरह कंसिडर किया जाता है। In the Indian context games of chance are illegal and thus ruled out in the proposed S R O ecosystem. India's share of the global online gaming industry is currently just 1%। अगर हम बाकी कंट्रीज से कंपेयर करें तो चाइना का है 25% शेयर एंड यूएस का है 23% share. With a 38% compounded annual growth rate, the industry is expected to grow to $5 billion by 2025. Centre ने यहाँ पर एक प्रूडेंट स्टेप लिया है एक सॉफ्ट टच अप्रोच को लेकर in the form of an S R O rather than a regulatory body under the government. तो ये यहाँ पर सेंटर का अच्छा स्टेप है कि यहाँ पर सेल्फ रेगुलेटरी बॉडी की बात की है, की गई है, ना कि यहाँ पर ये कह दिया कि हम गवर्नमेंट के अंदर एक रेगुलेटरी बॉडी बना देंगे। तो रेगुलेशन करना है लेकिन इस तरीके से नहीं करना है कि इनोवेशन यहाँ पर हर्ट हो। नेक्स्ट हम चलते हैं आगे, डेमोसाइड स्टेप बाय स्टेप। तो डेमोक्रेसी जो है ये कैसे ख़त्म हो रही है, कंट्रीज यहाँ पर डेमोक्रेसी से कैसे दूर जा रहे हैं। तो जैसे कि हम एग्जाम्पल्स देखते हैं, यूएस में जब डोनाल्ड ट्रंप यहाँ पर हार गए थे तो जो यहाँ पर डोनाल्ड ट्रंप के सपोर्टर्स हैं उन्होंने क्या किया, उन्होंने यहाँ पर राइट्स वॉयलेंस ही स्टार्ट कर दिया। ब्राज़ील में हमने कुछ टाइम पहले डिस्कस किया कि जो यहाँ पर जायर बोल्सोनारो के सपोर्टर्स हैं इन्होंने यहाँ पर राइटिंग एंड वॉयलेंस स्टार्ट कर दिया। जर्मन की, जर्मनी पार्लियामेंट के ऊपर कुछ टाइम पहले अटैक हुआ था, ये भी हमने डिस्कस किया था, जर्मन पार्लियामेंट के ऊपर अटैक हुआ है। तो ये सब हमें ये दिखा रहा है कि कंट्रीज यहाँ पर डेमोक्रेसी से दूर जा रहे हैं। The writing is on democracy's wall. Things are serious. Some observers say that an anti-democratic counter-revolution on a global scale is now underway. अब ऑथर ने ये बताया कि डेमोक्रेसी को बिल्ड करने में बहुत टाइम लगता है, लेकिन डेमोक्रेसी को डिस्ट्रॉय करने के लिए एक ही इंसिडेंट यहाँ पर काफ़ी होता है।
वॉशिंगटन वुड विटनेस, तो किसी ने एंटिसिपेट भी नहीं किया था कि वॉशिंगटन में भी ऐसा हो सकता है, मॉब असॉल्ट हो सकता है on the Capitol by thousands of protesters, जो कि इलेक्शन रिजल्ट को ओवरटर्न करना चाहते थे। उनका ये मानना था कि ट्रंप यहाँ पर विजेता है एंड ट्रंप ही यहाँ पर प्रेसिडेंट बनने चाहिए क्योंकि इलेक्शंस को यहाँ पर रिग्ड किया गया है। फिर यहाँ पर ब्राजील की बात की गई है, इसके अलावा जर्मनी की बात की गई है। And few predicted that in Brasilia thousands of pro Bolsonaro citizens would invade and occupy the Three Powers Square. And यहाँ पर सिल्वा जीते थे, लेकिन ये मानने को रेडी ही नहीं थे कि यहाँ पर सिल्वा जीते हैं। It reminds us of the great fragility of democracy. तो डेमोक्रेसी को यहाँ पर बिल्ड करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। It can take at least a lifetime or longer is a much tougher task than its destruction, which can be done in a trice. Democracies can perish in still other ways and even more gradually, जैसे कि sudden death, the weakness of sudden death, military coup. तो यहाँ पर बहुत कुछ किया जा सकता है डेमोक्रेसी को ख़त्म करने के लिए। बाकी आपको इस आर्टिकल में कुछ भी खास इंपॉर्टेंट पॉइंट मिलेगा नहीं। नेक्स्ट है यहाँ पर fox in the hen house. अब फॉक्स यहाँ पर गवर्नमेंट के लिए बात किया गया है। Fox in the hen house, तो यहाँ पर कलेजियम की बात की गई जिसमें गवर्नमेंट एंटर होना चाहती है। तो अभी तो ये कहा गया कि हम एक सर्च एंड इवैल्यूएशन कमेटी होनी चाहिए, उसमें यहाँ पर गवर्नमेंट का नॉमिनी होना चाहिए। फिर धीरे धीरे यहाँ पर गवर्नमेंट कलेजियम में भी एंटर हो जाएगी एंड जुडिशरी की इंडिपेंडेंस को अंडरमाइन कर देगी, ये यहाँ पर कहा है ऑथर ने। Union Law Minister Kiren Rijiju has reportedly written to Chief Justice of India D.Y. Chandrachud asserting that the need for representation on a search cum evaluation committee for appointments of judges to the Supreme Court and the appointments of Chief Justices of High Courts. To begin with, कोई यहाँ पर सर्च कम इवैल्यूएशन कमेटी एग्जिस्ट ही नहीं करती है, ठीक है, अभी कोई भी सर्च कम इवैल्यूएशन कमेटी नहीं है। As the law stands today, Supreme Court Collegium, जिसमें कि Chief Justice of India and two senior most जजेस ऑफ द Supreme Court, तो ये यहाँ पर अपॉइंट करते हैं Chief Justice of High Courts. इसके अलावा दूसरा कलेजियम जिसमें यहाँ पर Chief Justice of India and four most senior most जजेस होते हैं, तो ये यहाँ पर रिकमेंडेशन देते हैं for the appointment to the Supreme Court जजेस। तो अभी तक ये है। Is there a need for a search cum evaluation committee? तो सर्च कम इवैल्यूएशन कमेटी की जरूरत भी है कि ये कहा गया कि यहाँ पर शॉर्ट लिस्टिंग ऑफ जजेस होगी, ये यहाँ पर नाम रिकमेंड करेगी कलेजियम को, फिर कलेजियम यहाँ पर गवर्नमेंट को देगा। क्या इसकी जरूरत भी है सर्च कम इवैल्यूएशन कमेटी की? तो ऑथर के अकॉर्डिंग इसकी जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि अगर हम चीफ जस्टिस की बात करें कि यहाँ पर किसको chief justice of high court बनाया जाएगा, जो सीनियरिटी के हिसाब से सबसे ज्यादा सीनियर जज होगा उसको यहाँ पर chief justice of the high court बना दिया जाएगा, ठीक है। तो इसमें आपको शॉर्टलिस्ट करने की क्या जरूरत है, ये तो कन्वेंशन एस्टैब्लिश्ड है। Convention has it that the senior most judge of the High Court is appointed as Chief Justice of the High Court. Convention also has it that ordinarily it is only Chief Justices of the High Courts who are appointed to the Supreme Court. तो ये तो सीनियरिटी के बेसिस पर ही हो रहा है, तो इसमें आपको शॉर्टलिस्ट करने की क्या ही जरूरत है। The zone of consideration is already limited as mentioned above. Hence, a search cum selection committee can add nothing to this convention. तो सर्च कम सिलेक्शन कमेटी की तो यहाँ पर ज़रूरत ही नहीं है, सर्च कम इवैल्यूएशन कमेटी की तो ज़रूरत ही नहीं है। और अगर आपका ये कहना है कि हम मेरिट के बेसिस पर देखेंगे कि कौन सा जज यहाँ पर ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर रहा है, तो इसकी जानकारी भी यहाँ पर जजेस को ज़्यादा है। गवर्नमेंट को कैसे पता हो सकता है कि कौन सा जज यहाँ पर ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर रहा है?
It is cleverly disguised proposal intended to be the first step by the government to enter the collegium, which comprises of the judges exclusively. The proposal will be destructive of the principle of separation of powers, क्योंकि यहाँ पर गवर्नमेंट की एंट्री हो जाएगी एंड ये यहाँ पर जुडिशियल इंडिपेंडेंस को अंडरमाइन होगा। It is the judiciary of all institutions which is supposed to provide counter majoritarian checks and balance to the functioning of the government. The very same government should be on a committee charged with the duty of appointing judges who perform the function of checks and balances. So this would be akin to inviting the fox to the hen house. In the NJAC case, तो NJAC case को हम बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने इसको यहाँ पर अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया था। There are only two ways of altering the law declared by the Supreme Court. अब यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि एनजेएसी यहाँ पर अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, तो उसके बाद भी यहाँ पर दो तरीके थे कि इस लॉ को यहाँ पर वापस लाया जा सकता था कि आप यहाँ पर कुछ अमेंडमेंट्स करते एंड ये यहाँ पर रीवैलिडेट हो जाता, ठीक है। दूसरी बात यह कि यहाँ पर एक लार्जर बेंच बनाई जा सकती थी जो कि इस डिसीजन को ओवरटर्न करे, लेकिन गवर्नमेंट ने ऐसा कुछ नहीं किया। गवर्नमेंट क्या करने की कोशिश कर रही है, या तो यहाँ पर वाइस प्रेसिडेंट, तो ऑथर का ये कहना है कि यहाँ पर ये करने की कोशिश की जा रही है कि जो जुडिशरी की लेजिटिमेसी है उसको यहाँ पर ख़त्म करने की कोशिश की जा रही है, जुडिशरी को डी लेजिटिमाइज करने की कोशिश की जा रही है। इंस्टेड हाई कॉन्स्टिट्यूशनल फंक्शनरीज जैसे कि vice president, including the vice president and the law minister have been making statements जहाँ पर ये कहा जाता है कि यहाँ पर जजेस ही जजेस को अपॉइंट कर रहे हैं, ऐसा तो किसी कंट्री में नहीं होता है। If the government is indeed serious about changing the manner and method of appointment of जजेस, तो यहाँ पर गवर्नमेंट के पास मेजॉरिटी है, गवर्नमेंट चाहे तो यहाँ पर लॉ लेकर आ सकती है, तो गवर्नमेंट यहाँ पर लॉ लेकर क्यों नहीं आ रही है? यहाँ पर क्रिटिसाइज करने का क्या मतलब है? It is more likely than not that any suggestion by the collegium that is deemed uncomfortable and is opposed by the government has been dropped by the judiciary. And यहाँ पर ऑथर ने ये कहा है कि अगर आपको ये लगता है कि आपको जजेस को शॉर्टलिस्ट करने की ज़रूरत है, उसके बाद यहाँ पर कलेजियम के पास नाम जाने चाहिए, तो आप एक काम करो, आप सेल्फ नॉमिनेशन को अलाउ कर दो कि जिसको भी यहाँ पर खुद को नॉमिनेट करना है वो कर सकता है, एंड इसकी वजह से यहाँ पर डाइवर्सिटी भी इंश्योर हो जाएगी। It is this system of self-nomination which will ensure diversity of class, caste, creed, sexual orientation, leading to an understanding of the plurality and diversity that we need to see on the bench. तो यहाँ पर ऑथर ने कहा कि अगर आपको ये लगता ही है कि शॉर्टलिस्टिंग करने की ज़रूरत है तो आप यहाँ पर सेल्फ नॉमिनेशन अलाउ कर दो। विश्व गुरु टू श्रेष्ठ शिष्य ये हम डिस्कस नहीं करेंगे। नेक्स्ट है Shehbaz talks offer what to make of Pakistan prime minister's statement. तो फर्स्ट पेज पर भी हमने डिस्कस किया कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर का ये कहना है कि ये इंडिया के साथ अपने रिलेशंस को बिल्ड करना चाहते हैं एंड इंडिया के साथ ये पीसफुली तरीके से रहना चाहते हैं, ठीक है। In an interview to Dubai based, जो भी यहाँ पर नाम है Al Arabiya, Prime Minister Shehbaz Sharif said that Pakistan wanted serious and sincere talks with India and इनका ये कहना है कि जो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स है, ये यूनाइटेड अरब एमिरेट्स यहाँ पर एक तरीके का दोनों ही कंट्रीज को टेबल पर ला सकता है, क्योंकि यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के साथ तो पाकिस्तान तो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स को अपना ब्रदर मानता है, आज इंडिया के साथ भी यहाँ पर यूएई के रिलेशंस काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं।
As he has drawn in a third country to which Pakistan is beholden for periodic economic bailouts. तो यहाँ पर पाकिस्तान, यूएई, सऊदी अरेबिया इन कंट्रीज के ऊपर डिपेंडेंट है बेल आउट के लिए, क्योंकि पाकिस्तान के पास फॉरेक्स रिजर्व्स है सात से आठ बिलियन डॉलर एंड पाकिस्तान को आई थिंक 2025 में कुछ 75 बिलियन डॉलर का लोन वापस करना है। तो पाकिस्तान यहाँ पर डिफॉल्ट तो करेगा, ये तो पक्का है करेगा। अब कब करेगा ये यहाँ पर देखने की बात है। As he has drawn in a third country to which Pakistan is beholden for periodic economic bailouts and whose relationship with India can be described as excellent. This is particularly because the UAE has earlier claimed to have played a role in bringing India and Pakistan to the table. तो उनका ये कहना है कि यूएई यहाँ पर दोनों ही कंट्रीज से बात कर सकता है, दोनों ही कंट्रीज को टेबल पर ला सकता है एंड दोनों ही कंट्रीज में आपस में बात हो सकती है। ठीक है, अभी तक ये ठीक ठाक बात कर रहे थे, लेकिन फिर इन्होंने कश्मीर की बात कर दी कि 370 यहाँ पर हटा दिया गया, ऑटोनॉमी चली गई है कश्मीरीज की, माइनॉरिटीज़ के ऊपर अटैक किया जाता है, ये सब इन्होंने फिर बोलना शुरू किया। Pakistan wants to live in peace with India provided we are able to solve our genuine problems, to resolve our burning issues like Kashmir, where flagrant human rights are taking place day in and day out, and two, India ने यहाँ पर जो लोगों की ऑटोनॉमी है उसको छीन लिया, फिर इन्होंने ये सारी बातें की। बैक चैनल कॉन्वर्सेशंस चल रहे हैं, इसके बारे में बताया गया। बाकी इन्होंने ये कहा कि हमने इंडिया के साथ तीन वॉर्स किए, आठ तीन वॉर्स के बाद हमारे यहाँ सिर्फ अनएम्प्लॉयमेंट, पॉवर्टी एंड मिजरीज ही आई हैं। पाकिस्तान आर्मीज पोजीशन, अब यहाँ पर पाकिस्तान में आर्मी भी उतनी ही इंपॉर्टेंट है जितनी कि इनकी यहाँ पर गवर्नमेंट इंपॉर्टेंट है। तो जो फॉर्मर चीफ थे कमर जावेद बाजवा, इनका ये कहना था कि हमें जियो इकोनॉमिक्स के लिए पुश करना चाहिए एंड इसीलिए इंडिया के साथ हमें ट्रेड रिलेशंस को वापस से रिवाइव करने की ज़रूरत है। फिर यहाँ पर इनके नए जनरल आते हैं जो कि हैं जनरल मुनीर। अब ये जो जनरल मुनीर हैं, इन्होंने तो ये कहा कि अगर इंडिया अटैक करता है तो Pakistani forces would defend every inch of our motherland. तो इनका ये अभी स्टेटमेंट आया है। असेसमेंट ऑफ स्टेटमेंट, तो अगर हम इस स्टेटमेंट को एसेस करें जो कि यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर ने कही है, जो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने कही है, तो इससे हमें क्या पता चलता है। अब देखो पाकिस्तान की श्रीलंका जैसी कंडीशन हो सकती है। चाइना का हमने डिस्कस किया कि चाइना ने जो अभी तक ब्लॉक कर रखा था, चाइना ने यहाँ पर अलाउ कर दिया कि अब्दुल रहमान मक्की को यहाँ पर ग्लोबल टेररिस्ट डेजिग्नेट कर देना चाहिए। Over the past few years, Pakistan's economic difficulties have prompted a greater acceptance of the idea of normalizing relations with India. तो जब से यहाँ पर पाकिस्तान में इकोनॉमिक क्राइसिस के चांसेस बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो रहे हैं, पाकिस्तान को ये लगता है कि इंडिया के साथ हमें रिलेशंस को नॉर्मलाइज कर लेना चाहिए। Changes in West Asian geopolitics, अब जैसे जिनको पाकिस्तान कहता है कि ये हमारे ब्रदर्स है यूएई, सऊदी, तो यूएई, सऊदी इनके साथ तो इंडिया के रिलेशंस भी बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। यहाँ तक कि ये तो यहाँ पर 75 बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट करने की बात कर रहे हैं इंडिया में। तो the political and military leadership of Pakistan also know that India will not revoke. इनको भी पता है कि ऐसा तो नहीं है कि यहाँ पर 370 को वापस ले आया जाएगा, ये इनको भी पता है। मैक्सिमम जम्मू एंड कश्मीर को यहाँ पर स्टेटहुड दिया जा सकता है, इससे ज़्यादा तो कुछ भी कंसेशन नहीं होगा। What remains is for both to convince. अब इन्हें क्या करने की ज़रूरत है, अगर यहाँ पर मिलिट्री हो या तो सिविलियन लीडरशिप हो, कि इनको अपने लोगों को कन्विंस करने की ज़रूरत है, क्योंकि इन्होंने अपने लोगों के दिमाग में ये भर दिया कि इंडिया बहुत बड़ा दुश्मन है। आज उसके बाद जब ये इंडिया के साथ ही ट्रेड रिलेशंस को बिल्ड करेंगे, इंडिया के साथ ही ये यहाँ पर बात करेंगे कि हम पीसफुली तरीके से रहना चाहते हैं, तो लोगों को क्या कहोगे कि जिनको आप दुश्मन कह रहे थे आज तक, आज आप कहते हो कि उनके साथ हमें ट्रेड रिलेशंस को बिल्ड करना है।
What remains is for both to convince their constituencies that normalizing relations with a country that most Pakistanis continue to describe as dushman is no longer an option but a necessity. तो इंडिया के साथ इनको रिलेशंस बिल्ड करने पड़ेंगे, इनके पास और कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। अब पाकिस्तान ने ये तो कहा कि हम बहुत कुछ सीख गए हैं तीन वॉर से, लेकिन पाकिस्तान ने एक्चुअली कुछ सीखा नहीं है। जैसे कि ये सोच रहे थे कि तालिबान वापस से अफगानिस्तान में पावर में आ जाए, एंड जो कि आ भी गया। Civilian leaders have spoken about the blowback that Pakistan had to suffer for nurturing militant groups to achieve its regional strategic objectives, but this did not prevent the Pakistan army from pushing on with getting the Taliban back in power in Afghanistan. तो पाकिस्तान क्या करता है, पाकिस्तान को ही पता है। नेक्स्ट है रो ओवर कॉप 28 प्रेसिडेंट। तो जो कॉप 28 है ये होने वाली है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में। तो कॉप 27 के बारे में हमने सारे मेजर ऑब्जेक्टिव्स के बारे में डिस्कस किया, जो भी यहाँ पर आउटकम्स रहे ये हमने डिस्कस किया। कॉप 27 कहाँ पर हुई थी? शर्म अल शेख इजिप्ट में। कॉप 28 यहाँ पर यूएई में होने वाली है। तो जिस कंट्री में यहाँ पर कॉप होती है तो वो कंट्री एक इंसान को यहाँ पर डेजिग्नेट कर देता है कि ये हमारा प्रेसिडेंट रहेगा। ऐसा नहीं है कि यहाँ पर प्रेसिडेंट के पास बहुत ज़्यादा पावर्स होती हैं, ऐसी कोई खास पावर नहीं होती, बस यहाँ पर एजेंडा थोड़ा सेट कर देता है प्रेसिडेंट। तो यहाँ पर जिस इंसान को प्रेसिडेंट की तरह सेलेक्ट किया गया है, इसकी यहाँ पर एक ऑयल कंपनी है, ये ऑयल कंपनी का सीईओ है। तो क्लाइमेट चेंज में हम बात करते हैं कि हमें ऑयल्स को नहीं यूज़ करना, हमें फॉसिल फ्यूल्स को नहीं यूज़ करना है, एंड आप किसी एक ऐसे पर्सन को प्रेसिडेंट बना रहे हो जो कि यहाँ पर एक ऑयल कंपनी का सीईओ है। तो यहाँ पर कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट तो होगा, क्योंकि वो तो बात नहीं करेगा ना कि यहाँ पर ऑयल्स का यूज़ नहीं होना चाहिए, फॉसिल फ्यूल्स का यूज़ नहीं होना चाहिए। अगर हम इस पर्सपेक्टिव से सोचें तो यूएई के पास ही प्रेसिडेंसी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि यूएई की इकॉनमी जो चल रही है तो सिर्फ यहाँ पर ऑयल बेस्ड इकॉनमी है। अगर हम इस तरीके से सोचें तो कतर को भी नहीं मिलनी चाहिए थी, लेकिन कतर यहाँ पर कॉप को होस्ट कर चुका है। तो ये सब यहाँ पर इश्यूज बताए गए हैं, conflict of interest. The United Arab Emirates, the host of COP28, has announced its industry minister will be the president of the two-week-long climate change conference. And यहाँ पर क्रिटिसिज्म इसीलिए हो रहा है क्योंकि ये सीईओ हैं of the Abu Dhabi National Oil Company, the world's 12th largest oil company by production. The fact that an oil company executive को यहाँ पर ये प्रेसाइड करेंगे over a conference whose main objective ये है कि दुनिया को ऑयल से यहाँ पर दूर लेकर जाना है, फॉसिल फ्यूल्स यूज नहीं करना है, तो यहाँ पर कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आ गया। This is the first time that anyone having a direct connection to the fossil fuel industry has been appointed as president of the climate change conference. Post of the COP president, तो यहाँ पर जो भी होस्ट कंट्री की गवर्नमेंट होती है किसी पर्सन को सिलेक्ट कर देती है कि ये इंसान हमारा प्रेसिडेंट बनने वाला है। It usually names one of its ministers as the president. The role of the COP president is to facilitate and guide the negotiations. ऐसी कोई खास पावर नहीं होती, लेकिन बस यहाँ पर एजेंडा को प्रायोरिटाइज कर सकता है ये। The president does not have any special powers but does play a key role in prioritizing the agenda of the discussions. And अगर हम देखें तो ये जो यहाँ पर क्लाइमेट चेंज की कॉप्स हो रही हैं, कुछ ऐसा सिग्निफिकेंट आउटकम तो हमें निकलता हुआ दिख नहीं रहा है। अगर आप पेरिस एग्रीमेंट की भी बात करो तो पेरिस एग्रीमेंट में यहाँ पर ये कहा गया था कि कंट्रीज यहाँ पर जितना कर सकते हैं उतना वो करें। तो जब आपने यही कह दिया कि जितना आप कर सकते हो उतना ही करो, तो इंसान अपने पोटेंशियल तक तो वैसे भी नहीं करेगा, तो सब ऑप्टिमली रिजल्ट्स मिलेंगे। तो ऑथर ने ये कहा है कि अगर आप ये कहो कि कॉप ट्वेंटी एट यहाँ पर यूएई होस्ट करेगा एंड इनकी जो प्रेसिडेंट है ये यहाँ पर एक ऑयल कंपनी के सीईओ हैं, तो इसकी वजह से यहाँ पर कोई सिग्निफिकेंट आउटकम नहीं निकलेगा, तो वैसे भी कोई सिग्निफिकेंट आउटकम नहीं निकला है। A case of bad optics, it is an unrealistic apprehension that Sultan Al Jaber or any other COP president can single-handedly steer the negotiations in any particular direction. तो ऐसा तो बिल्कुल नहीं है, लेकिन तब भी यहाँ पर conflict of interest ये तो सामने से दिख रहा है। Storm in a teacup, after all जो उनकी ऑयल कंपनी है ये स्टेट ओन्ड है, तो इस तरीके से तो यहाँ पर यूएई के पास ही प्रेसिडेंसी नहीं होनी चाहिए। ऐसे तो फिर यहाँ पर कतर के पास भी प्रेसिडेंसी नहीं होनी चाहिए थी, लेकिन कतर ने 2012 में कॉप 18 को होस्ट किया था। None of the COPs in the last 15 years, तो कहीं पर भी आपको कोई सिग्निफिकेंट आउटकम दिखा ही नहीं है। अगर आपको ये लगता है कि पेरिस एग्रीमेंट एक सिग्निफिकेंट आउटकम था, तो पेरिस एग्रीमेंट में भी यहाँ पर कंट्री से ये कहा गया था कि जो भी आपको लगता है बेस्ट एफर्ट कर सकते हो आप वो करने की कोशिश करो, जिसकी वजह से हमें सब ऑप्टिमल आउटकम ही देखने को मिला। एंड शो यहाँ पर 1.5 डिग्री सेल्सियस की बात की गई थी, ये यहाँ पर अचीव हो नहीं पाएगा, ऐसा ऑथर का कहना है। China's population declines, how India's situation is different. तो चाइना की पॉपुलेशन में एब्सोल्यूट डिक्लाइन देखने को मिला है एंड अप्रैल 2023 में जो इंडिया है ये सरपास कर देगा चाइना को एंड यहाँ पर इंडिया बन जाएगा वर्ल्ड्स लार्जेस्ट पॉपुलेशन वाला कंट्री। वैसे इंडिया अभी भी बन चुका है, लेकिन अभी तक हमारा सेंसस नहीं हुआ है, लेकिन यूनाइटेड नेशंस के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर सरपास कर देंगे चाइना को। China's population according to its National Bureau of Statistics fell to 1411.8 million in 2022 और इंडिया की पॉपुलेशन है 1417.2 मिलियन इन 2022, जो कि चाइना से ज़्यादा है, लेकिन अभी हमारा सेंसस नहीं हुआ, सेंसस अभी जल्द ही हो जाएगा 2024-25 तक। There are two primary drivers of population change. अब पॉपुलेशन बढ़ना कम होना, इसके यहाँ पर दो मेन ड्राइवर्स है कि कितने लोग मर रहे हैं एंड कितने लोग यहाँ पर जन्म ले रहे हैं, तो मॉर्टेलिटी एंड फर्टिलिटी। मॉर्टेलिटी की हम जान जहाँ तक बात करें तो मॉर्टेलिटी यहाँ पर रिड्यूस हुई है। तो मॉर्टेलिटी क्यों रिड्यूस हुई है, अब इसके बहुत सारे रीजन्स हैं, जैसे कि access to food and medical care, famine नहीं आती है, सेफ ड्रिंकिंग वाटर है, सैनिटेशन है, पब्लिक हेल्थ है, वैक्सीनेशन प्रोग्राम से, तो कम लोग यहाँ पर बीमार पड़ रहे हैं, कम लोग यहाँ पर मर रहे हैं, तो मॉर्टेलिटी तो मॉर्टेलिटी यहाँ पर बहुत ज़्यादा हुआ करती थी। जो क्रूड डेथ रेट था ये 23.2 था चाइना के लिए एंड 22.2 था इंडिया के लिए 1950 में। दोनों ही कंट्रीज़ के लिए 7.3, 7.4 इसके आसपास आ चुका है, ठीक है। तो मॉर्टेलिटी में हमें बहुत कमी देखने को मिली कि यहाँ पर कम लोगों की डेथ हो रही है। Another mortality indicator is life expectancy. तो लाइफ एक्सपेक्टेंसी यहाँ पर 70 साल पहुँच चुकी है। कहाँ पर इंडिपेंडेंस के दौरान यहाँ पर 40 थी, तो अब ये 70 पहुँच चुकी है। तो लाइफ एक्सपेक्टेंसी भी यहाँ पर डबल हो चुकी है, लोग यहाँ पर बहुत ज़्यादा जी रहे हैं। Total fertility rate, the number of babies an average women bears over her life time.
तो ये चाइना के लिए 5.8 हुआ करता था एंड इंडिया के लिए भी ये बहुत ज़्यादा था, 5.7 था। इंडिया के लिए अब ये 2 पर पहुंच चुका है, जो कि यहाँ पर total fertility rate of 2.1 is considered as replacement level fertility. Replacement level fertility का मतलब ये है कि यहाँ पर जो पेरेंट्स हैं, यहाँ पर जो मदर फादर हैं, उनको यहाँ पर दो लोग और रिप्लेस कर रहे हैं। तो इससे आप ये कह सकते हो कि पॉपुलेशन यहाँ पर स्टेबल हो जाती है अगर यहाँ पर टोटल फर्टिलिटी रेट 2.1 है। अब आपका ये मानना होगा कि 2 होना चाहिए ना, 2.1 क्यों है? अब 2.1 इसीलिए है क्योंकि सारे इन्फेंट्स यहाँ पर सर्वाइव नहीं करते, हो सकता है यहाँ पर किसी की डेथ हो जाए, इसीलिए इसको 2 से थोड़ा ज़्यादा लिया जाता है 2.1। तो replacement T F R is taken at slightly above 2। अब आपका ये क्वेश्चन होगा कि अगर हमारे यहाँ पर टोटल फर्टिलिटी रेट ही 2.1 हो गया तब तो हमारी पॉपुलेशन भी डिक्लाइन करनी चाहिए, लेकिन एक्चुअली जब बहुत लंबे समय तक टोटल फर्टिलिटी रेट यहाँ पर 2.1 रहेगा तभी हमारी पॉपुलेशन डिक्लाइन होगी। चाइना की अगर हम बात करें तो चाइना का जो टोटल फर्टिलिटी रेट है ये रिप्लेसमेंट लेवल से लगभग 30 साल पहले 2.1 से नीचे चला गया था एंड अब हमें चाइना की पॉपुलेशन में एब्सोल्यूट डिक्लाइन देखने को मिल रहा है। तो हमारी पॉपुलेशन भी यहाँ पर आने वाले 40 साल तक तो बढ़ेगी ही बढ़ेगी, उसके बाद यहाँ पर ज़रूर डिक्लाइन होगी। The next question then is if India's TFR is already below replacement तो हमारी पॉपुलेशन अभी भी इंक्रीज क्यों करेगी? And how has China's finally shrunk? Sustained loss necessary. तो ज़रूरत यह है कि जो आपका यहाँ पर फर्टिलिटी रेट है ये रिप्लेसमेंट लेवल से लंबे समय तक नीचे रहे, तो 2.1 से ये लंबे समय तक नीचे रहे तभी आपकी पॉपुलेशन यहाँ पर डिक्लाइन करेगी। The TFR is the average number of births by women aged 15 to 49 based on surveys for a particular period year. Populations can keep growing भले ही आपका यहाँ पर टोटल फर्टिलिटी रेट फॉल ही क्यों ना हो रहा हो। डी ग्रोथ रिक्वायर्स कि यहाँ पर जो टोटल फर्टिलिटी रेट है ये यहाँ पर रिप्लेसमेंट लेवल से 2.1 से यहाँ पर बहुत लंबे समय तक नीचे रहे तभी आपकी पॉपुलेशन में यहाँ पर एब्सोल्यूट डिक्लाइन देखने को मिलेगा। The effects of that fewer children today becoming parents tomorrow and procreating just as much or less, जिसकी वजह से हम हमें कपल ऑफ जनरेशंस के बाद दिखेगा कि पॉपुलेशन अल्टीमेटली डिक्लाइन होना स्टार्ट हुई है। तो चाइना का टीएफआर यहाँ पर रिप्लेसमेंट लेवल से नीचे चला गया था 1991 में एंड 30 साल के बाद, which was almost 30 years before India's. तो इंडिया से यहाँ पर 30 साल पहले ही यहाँ पर जो चाइना का टोटल फर्टिलिटी रेट है ये रिप्लेसमेंट लेवल से नीचे चला गया था। तो इतना टाइम लगा चाइना की पॉपुलेशन में एब्सोल्यूट डिक्लाइन देखने के लिए, तो इंडिया में भी यहाँ पर लंबा समय लगने वाला है। अभी तो हमारी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा इंक्रीज होने वाली है। तो हमारी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा इंक्रीज है, हमारे पास यंग वर्कफोर्स बहुत ज़्यादा है। तो जब आपके पास यंग वर्कफोर्स है तो आपके पास मौका है, आप यहाँ पर डेवलप्ड कंट्री बन सकते हो। तो डेवलप्ड कंट्री आप कैसे बन सकते हो? जब आपके पास इतनी सारी यंग वर्कफोर्स है, आप इनके लिए जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करो, आप इनको एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ दो। अगर आप एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ नहीं दोगे तो ये जो आपके पास विंडो है ना डेवलप्ड कंट्री बनने की, ये यहाँ पर खत्म हो जाएगी। तो डेमोग्राफिक डिविडेंड जो आपका है, अगर आप चाहते हो कि आपका डेमोग्राफिक डिविडेंड यहाँ पर डेमोग्राफिक डिजास्टर ना बने, तो आपको यहाँ पर जॉब्स क्रिएट करना बहुत ज़रूरी है। India has just begun seeing fertility rates fall to replacement levels including rural areas. अब रूरल एरियाज में फर्टिलिटी रेट डिक्लाइन हो रहा है, इसका क्या रीज़न है? इसका रीज़न ये है कि लोगों के पास अब एजुकेशन है एंड फार्म मैकेनाइजेशन हो रहा है, लैंड होल्डिंग्स की फ्रेगमेंटेशन हो रही है, तो ज़्यादा लेबर रिक्वायरमेंट की ज़रूरत नहीं। लेबर रिक्वायरमेंट यहाँ पर कम हो रही है तो लोग यहाँ पर फैमिलीज भी अपनी छोटी रख रहे हैं।
But even with fertility rate declines, India's population is projected to degrow only after touching 1.7 billion about 40 years from now. तो अब से 40 साल के बाद हमारी पॉपुलेशन डिक्लाइन होना स्टार्ट करेगी। एंड हमारे पास बहुत ज़्यादा यंग वर्कफोर्स है, हमारे पास डेमोग्राफिक डिविडेंड है, तो हमें इस डेमोग्राफिक डिविडेंड का बेनिफिट उठाना चाहिए। आज इसके लिए आपको एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ को क्रिएट करने की ज़रूरत है। अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो जो डेमोग्राफिक डिविडेंड है ये यहाँ पर डेमोग्राफिक डिजास्टर बन जाएगा, ये आपके लिए डेमोग्राफिक नाइटमेयर बन जाएगा। वर्ल्ड पेज पर यहाँ पर कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है, लेकिन वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की डेवॉस समिट हो रही है उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है, जिसमें कि यहाँ पर यूक्रेन की फर्स्ट लेडी गई, इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट है why RBI warned states against old pension scheme. अब ओल्ड पेंशन स्कीम में यहाँ पर हमने डिस्कस किया था कि ओल्ड पेंशन स्कीम में यहाँ पर लाइबिलिटीज इंक्रीज हो जाएंगी, क्योंकि ओल्ड पेंशन स्कीम में क्या है, जो भी आपकी यहाँ पर लास्ट ड्रॉन सैलरी है उसका 50% आपको पेंशन की तरह मिलेगा। फिर यहाँ पर नेशनल पेंशन सिस्टम लेकर आया गया था, न्यू पेंशन स्कीम, जिसमें ये कहा गया था कि जो यहाँ पर एम्प्लॉय है ये अपना 10% देगा, प्लस इसके अलावा जो गवर्नमेंट है ये यहाँ पर 10% कंट्रीब्यूशन करेगी, सेंट्रल गवर्नमेंट 14% कंट्रीब्यूशन करती है। तो इनको यहाँ पर इन्वेस्ट किया जाएगा शेयर्स बॉन्ड में, एंड शेयर्स बॉन्ड्स यहाँ पर जैसा परफॉर्म करेंगे उसके बेसिस पर यहाँ पर पेंशन मिलेगी। तो ये यहाँ पर कंट्रीब्यूशन बेस्ड है नेशनल पेंशन सिस्टम, लेकिन ओल्ड पेंशन स्कीम यहाँ पर कंट्रीब्यूशन बेस्ड बिल्कुल भी नहीं है। आपको यहाँ पर डिफाइंड पेंशन मिलती है जो कि 50% होती है जो भी आपकी लास्ट ड्रॉन सैलरी है। अब इसकी वजह से यहाँ पर जो लाइबिलिटीज है इंक्रीज होंगी। The Reserve Bank of India has cautioned states against reverting to the old pension schemes, stating that it will add to the fiscal burden of states in the coming years. And state के पास इतना पैसा नहीं है कि स्टेट यहाँ पर इतनी लाइबिलिटीज को झेल सकें। Old pension scheme versus NPS and old pension scheme, तो ये अनफंडेड पेंशन स्कीम है, कोई कंट्रीब्यूशन नहीं करना पड़ता है आपको, बस यहाँ पर अपनी नौकरी करनी होती है एंड जब आप रिटायर होते हो तो आपकी जो भी यहाँ पर लास्ट ड्रॉन सैलरी है उसका 50% आपको पेंशन की तरह मिलने लगता है। Under this scheme the contribution of the current generation of workers was explicitly used to pay the expansion of existing pensioners. लेकिन यहाँ पर जो नेशनल पेंशन सिस्टम है, जो यहाँ पर न्यू पेंशन स्कीम है, यहाँ पर कंट्रीब्यूशन की बात की जाती है। तो NPS is a defined contribution pension scheme, जिसमें कि यहाँ पर इंडिविजुअल अपना 10% देता है एंड जो गवर्नमेंट है ये यहाँ पर इक्वल कंट्रीब्यूशन करती है, सेंट्रल गवर्नमेंट यहाँ पर 14% कंट्रीब्यूशन करती है। NPS is mandatory for central government employees जिन्होंने सर्विसेज को 2004 के बाद ज्वाइन किया है and almost all state governments have adopted to it for their employees. लेकिन हमने कुछ समय देखा जैसे कि यहाँ पर हिमाचल ओल्ड पेंशन स्कीम में वापस चला गया, इसके अलावा यहाँ पर छत्तीसगढ़ वापस चला गया, राजस्थान वापस चला गया। अब ये लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं? तो ये सिर्फ यहाँ पर वोटर्स को वू करने की कोशिश करें जिसकी वजह से ये ऐसा कर रहे हैं। तो आप समझ सकते हो कि यहाँ पर पॉपुलिस्ट मेजर है जिसकी वजह से यहाँ पर लोगों को लगेगा कि ओल्ड पेंशन स्कीम हमें तो कोई कंट्रीब्यूशन देने को भी नहीं मिल रहा है एंड हमें फ्री में यहाँ पर पेंशन मिल रही है, तो इसकी वजह से ये सब किया जा रहा है। RBI warning has come after more states joining the queue to bring back OPS instead of the national pension scheme. Rajasthan, Chhattisgarh, Jharkhand, Punjab, Himachal Pradesh, तो इन सब ने कह दिया कि हम तो यहाँ पर ओपीएस में वापस जाएंगे। अभी तो इन गवर्नमेंट को कोई फर्क नहीं पड़ रहा, क्योंकि अगर आप समझ सकते हो 2004 से तो 2034 से यहाँ पर लाइबिलिटी स्टार्ट होगी, तो आने वाली गवर्नमेंट को यहाँ पर इन सारी लाइबिलिटीज को बेयर करना पड़ेगा। नेक्स्ट है news flagged as fake by PIB not allowed on online platforms. तो ये यहाँ पर कहा गया है कि अगर पीआईबी ने किसी न्यूज़ को फेक कह दिया है तो उसको यहाँ पर ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पे ये अलाउ नहीं होगी।
अब यहाँ पर क्रिटिसाइज इसको ये किया गया है कि गवर्नमेंट अगर ये चाहती कि कोई भी कंटेंट को टेक डाउन किया जाए एंड ये कंटेंट गवर्नमेंट को पसंद नहीं आ रहा है, तो पीआईबी से कहकर उसको यहाँ पर क्या किया जाएगा, उसको यहाँ पर फेक डिक्लेयर करा दिया जाएगा एंड जो यहाँ पर ऑनलाइन यहाँ पर साइट्स हैं वहाँ पर आपको वो न्यूज़ नहीं मिलेगी। That is dangerous because it sets a scenario that any news item जो कि यहाँ पर गवर्नमेंट के लिए इनकन्वीनियंट है तो इसको यहाँ पर फेक फ्लैग कर दिया जाएगा by the PIB fact checking unit and इसको यहाँ पर टेक डाउन करना पड़ेगा। Any piece of news that has been identified as fake by the fact-checking unit of the PIB, the center's nodal agency to share news updates, will not be allowed on online intermediaries, including social media platforms like Facebook, YouTube, Twitter, MeitY. तो ये सब यहाँ पर बताया गया ड्राफ्ट प्रपोजल। तो अभी तो ये ड्राफ्ट है, जब फाइनलाइज हो जाएगा तब हम डिस्कस करेंगे इसको डिटेल में। तो आज के न्यूज़पेपर में तो इतना ही था। तो अगर आपको इंडियन एक्सप्रेस का हाईलाइटेड पोर्शन चाहिए plus static part related to every topic, तो आप इसको बाय कर सकते हो। इसके लिए आपको क्या प्रोसीजर फॉलो करना है, तो सबसे पहले आपको अपने टेलीग्राम अकाउंट का एक यूजर नेम बनाना है, then you have to change your privacy settings. For that आपको सेटिंग्स में जाना है, then privacy and security, then groups and channels, who can admit to the group chats, and वहाँ पर आपको एवरीबडी चूज करना है। You can pay via UPI to the mention UPI ID and then you have to send payment proof along with your Telegram user ID to the mentioned email ID. Second program है करंट अफेयर्स मेंटरशिप प्रोग्राम, जिसमें करंट अफेयर्स को डिटेल में डिस्कस किया जा रहा है। आपको इन डेप्थ अंडरस्टैंडिंग मिलेगी। जो भी आपको सोर्सेज दिख रहे हैं इन सबसे करंट अफेयर्स को कवर किया जा रहा है। आपको लेक्चर्स मिलेंगे ऑन एवरी डे बेसिस, आपको डेली पीडीएफ्स मिलेंगी, आपको डेली क्विजेस मिलेंगे, पर्सनल डाउट क्लियरिंग सेशंस होंगे। इसका प्राइस है two thousand rupees per month. Static portion जो कि करंट अफेयर्स से रिलेटेड होगा उसको डिटेल में डिस्कस किया जाएगा। आज ये सीरीज आपके प्रीलिम्स के लिए भी यूजफुल रहेगी, आज आपके मेंस के लिए भी यूजफुल रहेगी। अगर आप इंटरेस्टेड हो then you can make payment via UPI to the mentioned UPI ID and then you have to send your name, email ID, Telegram ID, proof of payment to the mentioned email ID. Wait for some time to get added to the premium group, जहां पर आपको डेली लिंक मिलेंगे फॉर द वीडियोस। एंड अगर आपको ये एनालिसिस पसंद आती है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कर सकते हो। अगर आप कुछ एडिशन कराना चाहते हो तो भी आप कमेंट कर सकते हो। तो फर्स्ट पेज पर हमने डिस्कस किया कि जो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर, उनका ये कहना है कि हम इंडिया के साथ पीस चाहते हैं। हमने यहाँ पर वॉर करके देख लिया, हमें कुछ नहीं मिला, हमें यहाँ पर सिर्फ गरीबी मिली, हमें यहाँ पर अनएम्प्लॉयमेंट मिला, तो अब हम इंडिया के साथ पीस चाहते हैं। एंड उसके लिए इन्होंने यूएई से कहा कि आप यहाँ पर कुछ मदद कर सकते हो दोनों ही कंट्रीज को टेबल पर लाने के लिए, ठीक है। चाइना ने क्या किया, तो चाइना ने जो ब्लॉक कर रखा था कि अब्दुल रहमान मक्की को यहाँ पर ग्लोबल टेररिस्ट नहीं डेजिग्नेट किया जाए, चाइना ने अलाउ कर दिया कि ठीक है, ये जो अब्दुल रहमान मक्की है इसको यहाँ पर ग्लोबल टेररिस्ट डेजिग्नेट कर दिया जाए। तो यहाँ पर अब्दुल रहमान मक्की को डेजिग्नेट कर दिया गया है ग्लोबल टेररिस्ट। फिर हमने यहाँ पर साइबॉर्ग के बारे में डिस्कस किया, तो हमने इसमें डीआरडीओ का जो रेट का एग्जाम्पल है उसको हमने डिस्कस किया। बेसिकली यहाँ पर रेट पे सर्जिकल इंटरवेंशन करके चिप इम्प्लांट की गई है। तो आप ऐसे ह्यूमंस में भी सोच सकते हो कि यहाँ पर बोन मैरो ट्रांसप्लांट हो रहा है, इसके अलावा यहाँ पर आर्टिफिशियल पेनक्रियाज को लगाया जा रहा है, तो ये सब सेल बॉक्स क्रिएट हो रहे हैं। तो साइबॉर्ग, सेल बॉक्स, अब हम चलते हैं आगे। Supreme Court to Centre won't lack of power in posting dilute functional control of Delhi ministers over officers. तो हमने डिस्कस किया कि जो यहाँ पर सॉलिसिटर जनरल हैं जो कि यहाँ पर सेंटर को रिप्रेजेंट कर रहे थे, उनका ये कहना था कि जो सर्विसेज है उनके ऊपर दो तरीके का कंट्रोल होता है, एक होता है फंक्शनल कंट्रोल, एक होता है एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल। तो फंक्शनल कंट्रोल तो यहाँ पर इलेक्टेड गवर्नमेंट के पास ही, सेंटर के पास तो यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल है। तो यहाँ पर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का बेसिकली ये कहना है कि जो आपने डिमार्केशन बताया कि इसकी वजह से अगर दिल्ली गवर्नमेंट के पास यहाँ पर नहीं एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल, तो इसकी वजह से जो इनका फंक्शनल कंट्रोल है क्या ये डाइल्यूट नहीं होता? अगर उस इंसान को पता है कि जो ग्रीन सिग्नल आना है, अगर उसको कहीं पोस्ट करना है या कहीं उसका ट्रांसफर करना है, ये तो यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर से ही आना है, तो उसको भी पता है यहाँ पर इलेक्टेड मिनिस्टर के पास कुछ पावर ही नहीं है। Supreme Court to Centre, why isn't your own regime responding to your query? तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन गई थी कि जहाँ पर हिंदूज माइनॉरिटीज़ में है वहाँ पर हिंदूज को माइनॉरिटी टैग मिलना चाहिए। टीएमए पाई केस में सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि जो माइनॉरिटीज़ है उनको आइडेंटिफाई किया जाना चाहिए एट द स्टेट लेवल। फिर यहाँ पर हमने एक रेयर डक देखी, लोकटक लेक मणिपुर। पहला फैक्ट ये याद रखना है, इसका नाम है ग्रेटर स्कॉप एंड ये 94 ईयर्स के बाद साइट हुई है। नेक्स्ट हम चलते हैं आगे, India and the new Eurasia. तो यहाँ पर ये बताया गया जो जापान, साउथ कोरिया, तो ये अपनी इंगेजमेंट को इंक्रीज कर रहे हैं यूरोपियन यूनियन के साथ, यूरोपियन कंट्रीज के साथ। अगर हम देखें तो इंडिया को भी अपने रिलेशंस बिल्ड करने की ज़रूरत है यूरोपियन कंट्रीज़ के साथ। ऐसा ऑथर ने कहा है कि जो अभी तक आप डिमार्केशन करके चल रहे थे कि हमारा एक मैरीटाइम कोalition है जब हम क्वाड कंट्रीज़ के साथ हैं, एक हमारा कॉन्टिनेंटल कोalition जिसमें हम रशिया के ज़्यादा साथ हैं, लेकिन ऑथर ने कहा ये डिमार्केशन बहुत लंबे समय तक नहीं चल पाएगा। नेक्स्ट द रॉन्ग स्टेप। तो यहाँ पर गवर्नमेंट ये चाहती है, बेसिकली यहाँ पर जो यूनियन लॉ मिनिस्टर है उन्होंने ये सजेस्ट किया कि गवर्नमेंट का एक नॉमिनी होना चाहिए सर्च एंड इवैल्यूएशन कमेटी में। तो ऑथर का बेसिकली ये कहना है जो गवर्नमेंट है कलेजियम में एंटर होने की कोशिश कर रही है एंड गवर्नमेंट ये चाहती है कि जो यहाँ पर जुडिशियल प्राइमेसी है, यहाँ पर जो कलेजियम सिस्टम है, इसमें यहाँ पर गवर्नमेंट की एंट्री हो जाए एंड जुडिशियल प्राइमेसी यहाँ पर हर्ट हो एंड जो यहाँ पर जुडिशियल इंडिपेंडेंस है ये भी यहाँ पर हर्ट होगी एंड जुडिशियल इंडिपेंडेंस एक बेसिक फीचर है कॉन्स्टिट्यूशन का। नेक्स्ट है डेमोसाइड। तो यहाँ पर बात की गई कि डेमोक्रेसी यहाँ पर कैसे खत्म हो रही है, जो कंट्रीज हैं डेमोक्रेसी से कैसे दूर जा रहे हैं। यहाँ पर ब्राजील का एग्जाम्पल दिया, जर्मनी का एग्जाम्पल दिया, इसके अलावा यहाँ पर यूएसए का एग्जाम्पल दिया। Fox in the hen house, तो यहाँ पर गवर्नमेंट की बात की गई है कि गवर्नमेंट यहाँ पर कलेजियम में एंटर होने की कोशिश कर रही है। Shehbaz talks offer what to make of Pakistan prime minister statement. अब पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर यहाँ पर पीस बिल्ड करने की क्यों बात करें, क्योंकि इनकी जो हालत है ये श्रीलंका जैसे होने वाली है बहुत जल्द। रो ओवर कॉप 28 प्रेसिडेंट, तो यहाँ पर जो कॉप 28 प्रेसिडेंट है ये है यूएई एंड जो कॉप 28 प्रेसिडेंट बनाया गया है ये इनका इंडस्ट्री मिनिस्टर जो कि एक ऑयल कंपनी का सीईओ है। तो यहाँ पर कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है क्लाइमेट चेंज के लिए, तो आप बात करते हो कि फॉसिल फ्यूल्स का यूज़ नहीं करना, एंड एक तरफ यहाँ पर जो इंसान ऑयल कंपनी का सीईओ है उसको आप यहाँ पर प्रेसिडेंट बना दे रहे हो, तो ये यहाँ पर कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट की यहाँ पर बात की गई है। चाइना की पॉपुलेशन, तो चाइना की पॉपुलेशन में एब्सोल्यूट डिक्लाइन हुआ है। तो चाइना का टोटल फर्टिलिटी रेट बहुत पहले ही रिप्लेसमेंट लेवल से नीचे चला गया था, आज अब चाइना की पॉपुलेशन में डिक्लाइन हमें देखने को मिला है। इंडिया का जो फर्टिलिटी रेट है, टोटल फर्टिलिटी रेट, ये यहाँ पर 2 पहुंच चुका है।
तो हम कह सकते हैं कि हमारा जो फर्टिलिटी रेट है ये भी रिप्लेसमेंट लेवल से नीचे है। तो इसका मतलब ये है कि हमारी पॉपुलेशन अभी डिक्लाइन होना स्टार्ट हो जाएगी, तो नहीं, हमारी पॉपुलेशन को भी डिक्लाइन होने में लंबा समय लगेगा। तो जब यहाँ पर बहुत लंबे समय तक total fertility rate replacement level से नीचे रहता है, उसके बाद ही यहाँ पर जो पॉपुलेशन डिक्लाइन हमें देखने को मिलता है। तो basically population can keep growing, भले ही टोटल फर्टिलिटी रेट नीचे क्यों ना आ रहा हो। Degrowth requires total fertility rates to remain below replacement levels for extended periods. तो अगर लंबे समय तक यहाँ पर total fertility rate replacement level से नीचे रहता है तभी हमें यहाँ पर पॉपुलेशन में डिक्लाइन देखने को मिलता है। एंड ऑथर ने यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट डेमोग्राफिक डिविडेंड की कही है कि आपके पास यंग वर्कफोर्स है, आपको यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज को क्रिएट करने की जरूरत है। अगर आप एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज नहीं क्रिएट करोगे तो ये लोग यहाँ पर करेंगे क्या? तो डेमोग्राफिक नाइटमेयर ना बने, डेमोग्राफिक डिजास्टर ना बने, उसके लिए आपको यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज को क्रिएट करने की जरूरत है। तो अगर आप यहाँ पर जॉब नहीं प्रोवाइड करोगे, इनके पास कोई काम नहीं होगा, ये यहाँ पर रोज प्रोटेस्ट करेंगे। नेक्स्ट है यहाँ पर modern times for Ukraine insight, important नहीं है, बस वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के बारे में आपको जरूर पता होना चाहिए कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम यहाँ पर कौन कौन सी रिपोर्ट्स निकालता है। प्रीलिम्स में क्वेश्चन आई थिंक आ चुका है कि ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट कौन निकालता है, तो अगर आपको पता हो then please tell me in the comment section. वैसे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ही निकालता है। नेक्स्ट है news flagged as fake by PIB not allowed on online platforms. Then हमने यहाँ पर डिस्कस किया old pension scheme and new pension scheme. तो ओल्ड पेंशन स्कीम में यहाँ पर ये कहा गया है कि 2004 से पहले के लिए यहाँ पर ओल्ड पेंशन स्कीम थी कि जो भी आपकी यहाँ पर लास्ट ड्रॉन सैलरी है उसका 50% आपको पेंशन की तरह मिलेगा। आपको कुछ कंट्रीब्यूशन करने की जरूरत नहीं, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं। आपको यहाँ पर जब आप रिटायर होगे तो जो भी आपकी लास्ट ड्रॉन सैलरी जैसे कि 1 लाख रुपए, तो आपको 50,000 रुपये यहाँ पर पेंशन की तरह मिलेगा। लेकिन न्यू पेंशन स्कीम में आपको यहाँ पर 10% कंट्रीब्यूशन करना पड़ेगा। इसके अलावा यहाँ पर गवर्नमेंट इक्वल कंट्रीब्यूशन करेगी, ठीक है। अगर सेंट्रल गवर्नमेंट है तो सेंट्रल गवर्नमेंट यहाँ पर 14% कंट्रीब्यूशन करती है, आप यहाँ पर 10% कंट्रीब्यूशन करोगे, ठीक है। तो ऐसे में जो आपने कंट्रीब्यूशन किया है इसको यहाँ पर इन्वेस्ट किया जाएगा शेयर्स में, बॉन्ड्स में। शेयर्स बॉन्ड्स यहाँ पर जिस तरीके से परफॉर्म करेंगे उस अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर पेंशन मिलेगी। तो आप समझ रहे हो ना, यहाँ पर मार्केट रिस्क है कि शेयर्स बॉन्ड ने अच्छा परफॉर्म किया तब तो आपको ज़्यादा पेंशन मिलेगी, लेकिन अगर शेयर्स बॉन्ड्स ने नहीं अच्छा परफॉर्म किया तो आपको यहाँ पर ज़्यादा पेंशन नहीं मिलेगी। अगर आपको इसके बारे में बहुत अच्छे से जानना है तो कल मिंट में एक आर्टिकल आया था एनपीएस ओपीएस के बारे में, आप उसको पढ़ सकते हो। आपको यहाँ पर थोड़ा आइडिया लग जाएगा कि यहाँ पर लोग क्यों डिमांड कर रहे हैं, उनको ओपीएस में क्यों जाना है एंड यहाँ पर एनपीएस क्यों ज़्यादा अच्छा है। अब आरबीआई ने बेसिकली ये कहा है कि अगर आप ओल्ड पेंशन स्कीम में वापस जाओगे तो इसकी वजह से क्या होगा, इसकी वजह से यहाँ पर स्टेट की लाइबिलिटीज लगातार इंक्रीज हो जाएंगी। अभी तो आपको कोई फर्क नहीं पड़ रहा, लेकिन 2034 में जो सरकार होगी उसको यहाँ पर बहुत फर्क पड़ेगा, क्योंकि ये सारी लाइबिलिटीज उसको वहाँ पर बेयर करनी पड़ेंगी। तो आज की न्यूज़पेपर में इतना ही था। आई होप आपको सब कुछ क्लियर हो गया हो। अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप टेलीग्राम ग्रुप पर पोस्ट कर सकते हो। If like the video then please like, share and subscribe. Thank you and have a nice day.